तो वेलकम है दोस्तों, नमस्कार है आप सभी का। चलिए आज हम लोग बात करने वाले हैं साइकोलॉजी यानी कि मनोविज्ञान ba semester 4 का पेपर 8। ठीक है, तो देखिए एग्जाम सामने आ चुका है, अब देख लेते हैं क्वेश्चन। तो 19-22 सेशन में पूछा गया पेपर है और आप किसी भी यूनिवर्सिटी में पढ़ाई कर रहे हो, बस आपका सब्जेक्ट यही होना चाहिए। ठीक है, तो सब्जेक्ट अगर मिल जा रहा है तो क्वेश्चन भी इसी टाइप के आएंगे। तो अब देख लेते हैं क्वेश्चन। तो यह पेपर जो है आपका प्रैक्टिकल पेपर होता है, इसमें 60 मार्क्स होता है थ्योरी और 40 मार्क्स होता है प्रैक्टिकल। तो आइए देखते हैं ये जो थ्योरी का पेपर है यहाँ पे एक्सटर्नल एग्जाम में आपको किस टाइप के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ताकि कुछ क्वेश्चन भिड़ जाए तो आपकी अच्छी हो जाए यार। देखिए यहाँ पे बोला गया है कि answer any 4 question in which and question 1 is compulsory, यानी कि किन्हीं 4 प्रश्नों के आंसर करने हैं जिसमें से प्रश्न संख्या 1 अनिवार्य है। प्रत्येक क्वेश्चन 15 मार्क्स का है, क्वेश्चन नंबर 1 भी 15 मार्क्स का है, लेकिन क्वेश्चन नंबर 1 में आपको फिल इन द ब्लैंक्स करना होगा, यानी कि रिक्त स्थान की पूर्ति करनी होगी। एंड आइए देखते हैं क्वेश्चन किस टाइप से है। एंड आंसर आप लोग हिंदी या इंग्लिश किसी भी भाषा में कर सकते हैं, जो आपकी मर्जी यार, जिसमें आप लिख सकें। पहला क्वेश्चन है कि मनोविज्ञान शब्द की उत्पत्ति हुई है, किस शब्द से हुई है? लैटिन से, फ्रांसीसी से, यूनानी से या इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर बी है कि मनोविज्ञान की प्रथम नैदानिक प्रयोगशाला डैश में डैश के द्वारा स्थापित की गई, मतलब कि कहाँ में और किसने स्थापित की। तो देखिए ऑप्शन 1 है लिपजिग जर्मनी वाटसन में। मुझे भी यही लगता है क्योंकि मैंने एक बार ट्वेल्थ में पढ़ा था, हल्का सा पढ़ा था, मैंने सब्जेक्ट नहीं था, मैंने एक दिन पढ़ा था तो मैंने ये चीज़ पढ़ा था। सी नंबर क्वेश्चन है कि मनोविज्ञान शब्द में साइके शब्द का अर्थ क्या है? साइके शब्द का अर्थ क्या है? मन। तो साइको शब्द का अर्थ होता है मन, बिल्कुल सही है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर डी, इसमें पूछा गया है इंग्लिश में फ्रॉड के बारे में, सिगमंड फ्रायड के बारे में। तो क्वेश्चन है कि फ्रायड ने लोगों के व्यक्तित्व यानी कि पर्सनालिटी को आकार देने में डैश की भूमिका पर जोर दिया। किसकी भूमिका पर जोर दिया? फ्री विल पे या अचेतन इच्छाएं पे या हार्मोन्स पे या फिर समूह प्रभाव पे। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर ई, इसमें पूछा गया है कि मनोविज्ञान का लक्ष्य जिसमें किसी व्यवहार का अवलोकन करना और उसके बारे में नोट करना, जैसे क्या हो रहा है, कहाँ हो रहा है और किसके साथ हो रहा है तथा किन परिस्थितियों में हो रहा है, डैश कहलाता है। तो इन सभी को क्या कहते हैं? विवरण, स्पष्टीकरण, भविष्यवाणी या नियंत्रण। आगे देखते हैं एफ नंबर क्वेश्चन, इसमें पूछा गया है कि अंतर्दृष्टि अधिगम की अवधारणा किसने दी? Who gave the concept of insight learning. ठीक है, देखिए चार ऑप्शन में है, चारों साइकोलॉजिस्ट के नाम है, मनोवैज्ञानिक के नाम है, कौन सा सही है आप लोग टिक लगा लीजिएगा, सब नोट कर लीजिएगा क्योंकि सभी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में हो सकते हैं कि आपके एग्जाम में भिड़ जाएं।
जी नंबर में है कि फ्राइड, फ्राइड जब भी बोले तो सिगमंड फ्राइड से संबंधित है, ठीक है। फ्राइड ने डैश मनोविज्ञान का समर्थन किया। फ्राइड ने किस मनोविज्ञान का समर्थन किया? देख लीजिए चार ऑप्शन में है, कौन सा है जी? मनोविज्ञानात्मक, सांस्कृतिक, चेतन या व्यवहार। एच नंबर क्वेश्चन, इसमें पूछा गया है कि वाटसन और स्किनर दोनों ने मनोविज्ञान के किस किस संप्रदाय में योगदान दिया। देख लीजिए यहाँ पे पहला है प्रकार्यवाद, इंग्लिश में है फंक्शनिज्म, दूसरा है संज्ञानात्मक कॉग्निटिव जिसको बोलते हैं, तीन नंबर है संरचनावाद यानी कि स्ट्रक्चरलिज्म और चौथा है बिहेवियरलिज्म यानी कि व्यवहारवाद। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर आई, इसमें पूछा गया है कि मनोविज्ञान सॉरी मनोवैज्ञानिकों के किस समूह द्वारा प्रत्यक्षात्मक संगठन के सिद्धांत को दिया गया। चार ऑप्शन में देख लीजिए, व्यवहारवादी, गैलस्टोन मनोवैज्ञानिक, संज्ञानात्मक मनोवैज्ञानिक, फिर है आपका मनोविश्लेषक। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर जे, इसमें पूछा गया है कि एक ही समूह के हिस्से के रूप में एक दूसरे के करीब वस्तुओं को देखने की प्रवृत्ति को डैश का सिद्धांत कहा जाता है। तो किसका सिद्धांत कहा जाता है जी? समानता का, समीपता का, या फिर आच्छादन का या निरंतरता का। आगे देखते हैं के नंबर, इसमें पूछा गया है कि एस ओ आर पर किसने बल दिया? वुड वर्थ ने, केटले ने, सॉरी केटेल है यार <laughs> केटल ने, फ्राइड ने और कार ने। इनका नाम भी अजीब होता है थोड़ा। देखते हैं क्वेश्चन नंबर एल, इसमें पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन मनोवैज्ञानिक के संरचनावादी संप्रदाय से अधिक निकटता से जुड़े थे? पहला है आपका टिचनर, ऑप्शन टू है जेम्स, ऑप्शन थ्री है डेस कॉर्टेस और ऑप्शन थ्री है वॉटसन, ऑप्शन फोर है वॉटसन। क्वेश्चन नंबर एम, इसमें पूछा गया है कि गति का भ्रम जो एक जो तब उत्पन्न होता है जब स्थिर वस्तुएं उदाहरण के लिए प्रकाश बल्ब को एक साथ रखा जाता है और एक क्रम में एक के बाद एक तेजी से प्रकाशित होता है, डैश कहते हैं। तो क्या कहते हैं? स्वतः गतिज प्रभाव, वास्ट्रोस्कोपी गति, ऑप्शन थ्री है वाई फीमेनोनिन और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं यानी कि none of these. Next question है क्वेश्चन नंबर एन, इस पे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा गेस्टाल्ट का नियम है? गेस्टाल्ट का नियम है, देखिए चार ऑप्शन में है आच्छादन का नियम, समीपता का नियम, ऑप्शन थ्री है समीपता का नियम, ऑप्शन थ्री है विरोधी प्रक्रिया का नियम और ऑप्शन थ्री है संगीत संगति का नियम, संगति यानी कि फ्रेंडशिप। क्वेश्चन नंबर ओ यानी कि फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन इसमें है कि जब प्रत्यक्षीकरण झूठा, गलत अथवा त्रुटिपूर्ण होता है तो उसे क्या कहते हैं? भ्रम या फिर प्रत्यक्षीकरण या फिर विभ्रम या फिर इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट देखते हैं question number long answer type.
लॉन्ग आंसर टाइप में आपके पंद्रह अंक वाले क्वेश्चन एंड पंद्रह मार्क्स वाले क्वेश्चन का आंसर आपको करना है साढ़े तीन सौ शब्दों में, थ्री हंड्रेड फिफ्टी वर्ड्स में, ठीक है। इससे ज़्यादा नहीं लिखना है, ये वर्ड लिमिट है, मैं बता दे रहा हूँ, क्योंकि समय भी होना चाहिए ना, आपको अच्छा ढंग से लिखना है, सुंदर राइटिंग के साथ लिखना है। तो क्वेश्चन नंबर टू है, इसमें पूछा गया है कि मनोविज्ञान की उत्पत्ति एवं विकास पर एक विवरण दें। Give an accountant on origin and development of psychology. Question number three है, इसमें पूछा गया है कि अंतर्दृष्टि अधिगम की अवधारणा को स्थापित करने में वॉल्फगैंग कोहलर के कार्य की चर्चा करें। Discuss the work of Wolfgang Kohler in establishing the concept of insight learning. आगे देखते हैं तो क्वेश्चन नंबर फोर, इसमें पूछा गया है कि मनोविज्ञान के स्वरूप एवं कार्य क्षेत्र का वर्णन करें, ठीक है। इंग्लिश में discuss the nature and scope of psychology. और क्वेश्चन नंबर फाइव है, इसमें पूछा गया है कि प्रत्यक्षात्मक संगठन के सिद्धांतों का संक्षेप में वर्णन करें। Briefly describe the principle of perceptual organisation. देखिए दोस्तों, एक चीज़ है कि अगर आप, चलिए लास्ट में बताऊंगा, पहले क्वेश्चन कर लेते हैं। सिक्स नंबर है, मनोविज्ञान के विकास में वाटसन के योगदान का वर्णन करें। Elaborate the contribution of Watson in development of psychology. Question number seven देखते हैं, तो इसमें पूछा गया है कि मनोविज्ञान में जेम्स के योगदान का वर्णन करें। Discuss the contribution of James in psychology. And question number eight, जो कि अंतिम क्वेश्चन है इस पेपर का, इसमें पूछा गया है कि एक स्वतंत्र विज्ञान के रूप में मनोविज्ञान के विकास को विस्तार से बताएं। Give an elaboration in development of psychology in a independent science, ठीक है, इसको बताना है, एलेबोरेशन करना है। तो दोस्तों एक चीज़ मैं बोलना चाह रहा था कि आप लोग psychology Honours रखे हैं, अच्छी बात है जी, लेकिन एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, अगर आपकी इंग्लिश कमज़ोर है ना, तो इंग्लिश, ये जो शब्द है इंग्लिश, बहुतों की ज़िंदगी बर्बाद कर दिया है, सच बता रहा हूँ, और आपकी भी ज़िंदगी बर्बाद कर देगा अगर आप इसे स्ट्रांग नहीं करते हैं तो। आपको इतना इंग्लिश आना चाहिए कि आप लोगों के सामने अच्छी तरह से बात कर सकें, अच्छी तरह से लिख सकें किसी भी चीज़ को इंग्लिश में, ठीक है, और अच्छी तरह से पढ़ सकें। रीडिंग तो आना ही चाहिए यार, रीडिंग और राइटिंग दो चीज़ आना चाहिए, भले आप फ्लो में बोल सकें या ना बोल सकें वो चीज़ अलग है, लेकिन आपको लिखना और पढ़ना दो चीज़ आना ही चाहिए साइकोलॉजी में, नहीं तो साइकोलॉजी काम नहीं देगा। आगे जब आप इसमें एमए करेंगे, पोस्ट ग्रेजुएशन करेंगे या फिर पीएचडी करना चाहेंगे तो आपको इंग्लिश बहुत कंपलसरी हो जाएगा, ठीक है, बाकी सब्जेक्ट की तुलना में। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। कोर पेपर नाइन, कोर पेपर टेन आपको मिल जाएगा, जनरल इलेक्टिव का भी पेपर मिल जाएगा, साथ ही आपका सेक का पेपर होगा वो भी हम डाल देंगे, और सभी डाला हुआ है यार, तो डाउनलोड करिए, देखिए, पढ़िए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए। Thank you. बाकी आप लोग सब कुछ जानते हैं यार, क्या करना है क्या नहीं करना है। धन्यवाद दोस्तों, मेरी ओर से शुभकामनाएं, अच्छे से एग्जाम जाए आपका।